तो दोस्तों, पास्ते को आपने कई तरीके से बनाया होगा, पर आज बनाएँगे बिल्कुल घर में जिस तरीके से पास्ता बनता है desi style में और बहुत ही मज़ेदार चटपटा बनेगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं बनाने जा रही हूँ desi style pasta. मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, BEL icon दबाना ना भूलें। यहाँ पे मैंने गैस पे रखी है कढ़ाई, कोई भी बर्तन ले सकते हैं। उसमें डालेंगे दो गिलास पानी और एक चम्मच के करीब मैंने छोटे चम्मच से डाला है तेल। आप कोई सा भी तेल डाल सकते हैं जो भी आपके पास हो। अब तेल डालने के बाद जब पानी हल्का सा गर्म हो जाए तो मैं इस तरीके का पास्ता डाल दूँगी। पास्ता भी आप कोई शेप में बने हुए ले सकते हैं। मेरे पास ये वाला पास्ता है तो मैं ये डाल रही हूँ। इसे डाल के हमें अच्छे से बॉयल करना है। यहाँ पे 90 परसेंट पास्ते को पका लेना है। बस इतना मत पकाइएगा कि पास्ता टूटने लगे। आप देख पा रहे होंगे, अब ये पास्ता अच्छे से पक गया है। ये देखिए, फूल गया है पानी में अच्छी तरीके से। एक बार चेक कर लीजिएगा और उसके बाद इस तरीके से पास्ते को निकाल दीजिएगा। तो चलिए अब पानी को छान लेते हैं, अलग कर लेते हैं पास्ते को इस तरीके से। ये देखिए तो यहाँ पे दोस्तों मैंने सारे पास्ते को इसी तरीके से निकाल के अलग रख लिया है और पहले से ही सारी तैयारी करके रखी है मैंने। तो फटाफट डालेंगे फ्राइंग पैन में ऑयल। यहाँ पे वन टेबल स्पून ऑयल का यूज़ किया है, इसे ज़्यादा ऑयल डालने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। अब डालेंगे हाफ़ टी स्पून जीरा। जीरा को जैसे ही चटकने देंगे, उसके बाद बारीक कटा लहसुन और हरी मिर्च डाल देंगे। ये देखिए, जैसे ही हरी मिर्च और लहसुन हल्का सा भुन जाए तो अब हम डालेंगे बारीक चॉप की हुई एक बड़े साइज़ की प्याज। पास्ते के हिसाब से ही प्याज लीजिएगा, पास्ता ज़्यादा है तो प्याज की मात्रा बढ़ा दीजिएगा और प्याज को एकदम बारीक चॉप करके ही डालिएगा। प्याज डालने के बाद हम प्याज को इस तरीके से चलाते हुए दोस्तों अच्छे से भुनेंगे। कई लोग सोचते हैं कि पास्ते में बहुत सारे सॉसेस पड़ते हैं तो घर में किस तरीके से बनाएँ, कई लोगों के पास इतने सॉसेस नहीं होते हैं तो सॉस के बिना भी आप पास्ता बना सकते हैं। सिर्फ़ टोमेटो केचप चाहिए आपको, बाकी किसी भी सॉस की ज़रूरत नहीं है। desi style में नॉर्मली घर में इसी तरीके से पास्ते बना के खा सकते हैं, लंच बॉक्स में दे सकते हैं, बच्चों को भी बहुत टेस्टी लगते हैं। अब यहाँ पे देखिए प्याज हमने अच्छे से भून लिया है तो इसके बाद डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, तीखेपन के लिए हमने हरी मिर्च डाल रखी है, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल देंगे। अब डालेंगे यहाँ पे गरम मसाला पाउडर, बहुत थोड़ा सा डाला है। और अब डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक आप जैसा पसंद करते हैं, थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। सारी चीज़ों के डालने के बाद गैस की फ्लेम को एकदम लो पे रखेंगे और 30 सेकेंड के लिए इस तरीके से चलाते हुए मसाले को भून लेंगे। इससे ज़्यादा मसालों को मत भूनिएगा, नहीं तो मसाले जल जाएँगे और पास्ते में जले हुए मसाले का टेस्ट आएगा। यहाँ पे तीस सेकेंड हो चुका है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे मसाले भुन चुके हैं। तो अब हम बारीक कटा हुआ दो बड़े साइज़ का टमाटर डाल देंगे। तो ये देखिए, आप चाहें तो यहाँ पे टमाटर का पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं, पर मुझे इस तरीके से कटा हुआ टमाटर डालने में ज़्यादा अच्छा लगता है और खाने में भी यही हमें पसंद आता है, तो इसलिए मैंने कट करके डाला है। आप प्यूरी भी यहाँ पे डाल सकते हैं। अब टमाटर को इस तरीके से कर लेंगे और इसे लो फ्लेम पे ढक के छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट में टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है क्योंकि मैंने इसमें नमक का भी यूज़ किया है। ये देखिए टमाटर हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, पर इसे थोड़ा सा अच्छे से हम मिक्स करेंगे ताकि टमाटर के जो मोटे टुकड़े दिख रहे हैं वो हमारे पास्ते में मुंह में ना आए। तो चलिए इसे अच्छे से इस तरीके से इस स्पैचुला से इस तरीके से दबाते हुए मैश कर देंगे। ये देखिए ये अच्छे से मैश हो जा रहा है क्योंकि पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे पका है, नमक भी डला हुआ था, तो ये बहुत बढ़िया से सॉफ्ट हो चुका है। तो आप देख पा रहे होंगे सारे मसालों के साथ इसे अच्छे से मैं इस तरीके से भून लूंगी। एक बार इस तरीके से चला लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल एकदम चटनी की तरह आपस में मिक्स हो चुके हैं प्याज के साथ में। ये देखिए, तो अब हम डालेंगे सॉस। तो बड़े चम्मच से दो चम्मच सॉस डाल रही हूं मैं। तो यहाँ पे सॉस डालने के बाद ये टोमेटो केचप है, और सॉस डालने के बाद हम इस तरीके से चला देंगे। ये देखिए बस इसे डालने के बाद बहुत देर तक आपको नहीं पकाना है। तो ये देखिए बस हम इस तरीके से इसे मिलाएंगे और उसके बाद मिलाने के बाद डाल देंगे पास्ते को जो हमने बॉयल करके रखा है। तो देखिए एक desi style में एकदम सॉस अच्छे से डालने के बाद सारी चीजों को अच्छे से मिलाने के बाद कितना अच्छा मसाला इसका तैयार हुआ है। अब इसे हमने डाल दिया है और इस तरीके से अच्छे से मिक्स करेंगे। मसालों के साथ जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, मसाले पास्ते पे कोट हो जाएंगे, तो ये पास्ता एकदम गजब का टेस्टी लगता है। आप एक बार जरूर ट्राई करिएगा इस तरीके से पास्ते को, फिर आप हर बार इसी तरीके से बना के खाना पसंद करेंगे। ये देखिए आप देख पा रहे होंगे बहुत अच्छा कलर भी दिख रहा है और जो सारे मसाले हैं पास्तों पे अच्छे से कोट हो गए हैं। ये देखिए तो दो से तीन मिनट तक इसी तरीके से इस पे चलाते हुए पका लेंगे ताकि पास्तों में मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं और पास्ता भी अच्छा गर्म बन जाए। तो ये देखिए अभी हमारा पास्ता लगभग बनके एकदम तैयार है। तो मैं अब गैस की फ्लेम को बंद करूंगी और गर्मा-गर्म पास्ते को सर्व करेंगे। ये रेसिपी बनानी बहुत आसान है, एकदम घर की चीजों से बनके तैयार हो जाती है। तो आप कभी भी पास्ता बनाइएगा तो परेशान मत होइएगा कि पास्ता को कैसे बनाना है। इस तरीके से आप पास्ता बना के एक बार देखिए, आपको पास्ता खाने का मजा आ जाएगा। तो ये देखिए अब पास्ता बनके तैयार है। गैस की फ्लेम बंद कर लेती हूँ और गर्मा-गर्म इस पास्ते को करती हूँ सर्व। तो ये देखिए है ना लाजवाब। आप इस तरह के पास्ते एक बार जरूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपने इसे कैसे बनाया और ये कैसा लगा आपको बनने के बाद।
तो ये देखिए पास्ते को कर लिया है मैंने सर्व। मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा, और रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, BEL icon जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर रोज एक नई रेसिपी आप देख पाएं, क्योंकि मैं हर रोज एक नई रेसिपी अपलोड करती हूँ। तो मिलते हैं एक नए दिन और नई रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।